वेल्कम फ्रेंड युक्ती आईस पर आप शभी लोगों का स्वागत है आज पांच जनवरी है तो दैनिक जागरा राष्टी संस का न्यूज पेपर में आप लोग के लिए पीटी मेंस और इंटर्वी और इन कौन-कौन से न्यूज को कवर किया गया है जो यूपीएसस्टे जरूर देखिएगा बिना ही फारवट किये हुए क्योंकि बहुत से यूप एसस्टी के कम से ऊचल्प जरूर्आ Mm एक दो प्रस्ट आपको मिलने वालहै इसलिए अंद तक बने रहिएगा और वाविल्ती यसको सपोर्ट करिएगा साथ ही आप लो युक्ति आईस का एप भी यूटूब चैनल को सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कोमेंट सकते हैं महत्पूल तुझाओ दे सकते हैं साथ ही साथ आप लोग को जो प्रस्ण पीटी के पूछे जाते हैं उसके प्रस्ण भी आप लोग टेलिग्राम चैनल को दीजिए और मेंस का जो प्रस्ण पूछा जाता है दैनिक 11 से लेटेड वो आप लोग को ग्रूप जो एप का ग्रूप है बना हुआ युक्ति आईस एप का उसमें भी आपल सेर कर सकते हैं तो बने रहिए युक्ति आईस के साथ और युक्ति आईस का एप डाउनूड कीजिएगा गूगर प्ले स्टोर से या एप्पल स्टोर से आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं, दोनों जगा अब लेवल हैं, आप YouTis का एप डाउनलोड करते हैं, तो बहुत से टेस्ट आपको अब लेवल है, जो बहुत ही लोग प्रैस, 99 से लेका 1,999 सक श्टार्ट है, जिसमें आ आप लोग को मेट्रियल भी दिया जा रहा है तो आप लोग विजिट करके जिरूर देखें चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो कुछ एलाउस्मेंट है उसे भी आप लोग सुन लिजिए जल्द ही आपको 14 तारिक जैसे इसमाप लोग 15 हम लोग प्लान है उस एंसर राइटिंग को कराया जाएगा तो आप लोग उसमें जरूर शामिल होगा चलिए अब हम लोग बात करते हैं महत्पुन टॉपिक है उस पर देखिए यह जो आपको टॉपिक है ग्रिन हाइड्रोजन यूपेसी और स्टेट पीसियस के लिए बहुत ही महत्पु इस पहले वीडियो आप लोग देखिएगा उस 29 अक्टूबर वाले वीडियो को जो भी लोग देख चुके हैं उनमें आपको एक की नोट्स को सामिल कर लेना है अनठा जो नहीं देखें वो 29 अक्टूबर 2022 का वीडियो देखिएगा प्लेलिस्ट में वीडियो होगा यह ज इस टॉपिक से कोडिडेट होगा आप लोगों को टैली कर लेना है जो स्टेट पिस्चेश वाले स्टूट है इस टॉपिक को अपने गरे यह अपने महत्पून है या क्यों मैं इसको बोल रहा हूं कि आने वाले एक्जाम यहां से प्रस्ण पूछा जाएगा देखी यह पिछले साल बजट से ही चर्चा में है प्रस्ण अभी आया नहीं है इस से लेटे तो इस बार जरूर चांसे इसका कुछ ग्रीन निट्रोजन मिशन के तह होगे उससे रिलेटेड परस्ण आपको पूछे जा सकते है तो चलिए very good आप यहां तक clear हो गया तो देखी क्या लिया गया कल फैसला पहले उसे हम लोग देखेंगे और बाकी चीजिया जो अक्टूबर में किया गया analysis उसे देखिएगा तो देखी कल हुआ है कल cabinet का mission हुआ परधान मंति के cabinet mission तो पहले तो यह question का answer आप लोग दीजिए इस परधान मंति के cabinet mission में कौन-कौन लोग सामिल होते हैं कौन-कौन मंत्री सामिल होते या अधिकारी सामिल होते इस पर मैंने बच चर्चा भी किया था आप लोगो जो भी नए student है सर्च करना सीखिए युगती हो और development one way communication के ताथ जो होता है ना one way one way development वो नहीं होना चाहिए सर्च भी आप लोग करना सीखिए तो छोटी-छोटी चीज़े हैं तो cabinet mission का बैठक, cabinet जो बैठक होती है पढ़ानमंती के अधिक्ता में उसकी बैठक में कल आपको लगवद 94,44 लगवद 20,000 क्रोड के आसपास का एक प्रस्ताव को हरी जंडी दी गई जो आपको national green hydrogen mission से समन्दित है तो इस मंजूरी में क्या अहम बात है उसको हम लोग देखेंगे जो यह mission क्या करेगा रिफाइनरी, स्टील, सिमेंट, लोग उद्योग, जहाज रानी, अवागमन जैसे सेक्टरों में परदूसन फेलाने न महजुदा गैशों के इस्तमाल के जगा green hydrogen के उप्योंकियों से देखें यहाँ पर आप यह समझिएगा लगतार भारत क्या कर रहा है, एक स्वक्ष पर्यावरन, स्वक्ष वातवरन की बात कर रहा है, जलवाई परिवर्टन के संदर में बाते कर रहा है, या लाइफ योजना उसके संदर में बाते कर रहा है, तो उसी के संदर में स्वक् एक प्रसंद का आप उत्तर दीजेगा भारत में कितने कोर सेक्टर है, कोर सेक्टर कौन-कोन से हैं, तो आप उसका उत्तर लिखिएगा, उसका ग्रोथ रेड आप लोग देखिएगा कितना है, यह सब कर लिजे, आप लोग को PIV में सर्च कर सकते, PIV से भी आप लोग को मिल जाएगा, और सोर्स जो भी आप लोग सर्च कीजिए, ऑथेंटिक सोर्स को, जैसे आपको कोई टॉपिक लिखना है, टॉपिक लिखकर आपको सोर्स, ऑथेंटिक सोर्स डालना है, तेखा, चलिए, अब ग्रीन हाइडोजन सेक्टर कुल 8 लाक करोड, कितनी रासी, 8 लाक करोड, ध्यां रखेगा, निवेज का रास्ता खुल जाएगा, और 6 लाक नोकरिया, नहीं नोकरिया, आपको पत्यक्ष या पत्यक्ष रूप से मिलेंगी, यहां नोकरिया बात की जा रही है, सरकारी नोकरिया नहीं समझेगा, सरकारी नोकरिया नहीं है, आपको नोकरिया दी जाएगी, आपको पत्यक्ष या पत्यक्ष रूप से 6 लाक नोजिर, क्योंकि इतना वरा डवलप्मेंट छित्र होगा, सोस के सकता है यह जो छित्र दिखाया जा रहा है उसमें यह नौक्रियां सिर्जित होंगी तो आपको यह प्रस्न पूछा जा सकता है बताना भी होगा आप लोग को केंदी जो सुचना परसारन मंत्री है अनुरार ठाकुर जी उनके द्वारा बताया गया है कि भारत जो पढ़ान मंत्री थे 2017 तर नेट जीरो उसर्जन का लक्ष रखे इस पर हम लोग इतनी बार चर्चा कर चुके यह नेट जीरो उसर्जन होता क्या है आप लोग कोमेंट सेक पांची लक्ष रखे गए है क्या लक्ष रखे गए घरेलू अस्तर पर पचास लाख टन आपको क्या करना है अगर हम इससे पांच मिलियन टन की बात करेंगे ग्रीन हैडोजन के लक्ष को काप करेंगे उसके लिए क्या होगा हमको आठ लाख करोड उपिया का इंवेस्टमेंट करना पड़ेगा सोच के देखी कि बड़ी रासी की बात हो दी है भारत एक लाख क्रोड उपियेगा कम इंधन की आयात करेगा इससे बहुत बड़ा उपलबदी प्राप्त हो जाएगा इसके साथ ही दो तिन चीज़े यहाँ पर याद रखिएगा क्या य अपनी महत्वकांची यूजनाय को एलाइन किया है तो यह सब आप लोगों को याद रखना है कौन-कौन से प्रगति जब भी ग्रे हाइडोजन के बारे में या तो ग्रीन हाइडोजन के बारे में बात की जाए तो यह सब चीज़े आप लोगो याद होनी चाहिए जब भी अपनी लेना आप लोगों को विस्तित रूप समलों चर्चा करेंगे इसी में ग्रीन हाइडोजन घ्रेलू मांग पैदा करने उत्पादन और निर्यात पे संबंदित बढ़ावा देने के लिए इलेक्टोलाइसिस का निर्मान कर ग्रीन हाइडोजन का निर्मान के अलग प बात करने वाले हैं उस पर आगे अराम से चीजों को समझेगा नीचे इससे बहुत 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 बहुतरिन आपको चीजों को कभर किया गया च्वासा नीचे हम लोग आएंगे और देखेंगे वेट कीजेगा देखिए अब मुझे नहीं लगता है न इससे ज़्यादा आ अगर प्रसन आपको मेंस में पूछ दे भारत के द्वारा उठाए गए कदमों में ग्रीन हाइडोजन एक बहतर हरित प्रयावरन को लेकर आएगा उसके संदर्म में भारत की रन्निती को अस्पस्ट करे वैस्विक भागिदारी को अस्पस्ट करे तो इस टौफी को इससे बहतर एक्सपलेशन नहीं कर सकता है कोई पेपर इसलिए मैं बोलता हूं कि हिंदी भासी जो भी एस्टुडेंट है न जो भी एस्टुडेंट एस्परेंट है या उई-पेसी दे रहो हो या स्टेट पीसे दे रहो हो द्यानिक जागरन मस्ट आप लो देखिए लोग अधिके से डाटा को कवर नहीं किया जाता है बस आप लोग को ध्यान यह रखना है ने पेपर को हम कैसे इटिलाइज करें अपने एकदाम के लिए अगर आप कोई भी पेपर आप पढ़ड़ है आप लोकल पेपर भी पढ़ड़ है उसको इटिलाइजेशन आपको आना चा है चलिए तो अब हम लोग बात करते हैं सबसे पहले देखिए कुल कुछ चीजियों को मैं अस्पस्ट करूंगा पहले तो आप लोग यह समझे कि ग्रीन हाइड्रोजन और हाइड्रोजन में मूल अंतर क्या होता है इसको समझेंगा आगे आगे की बात कहेंगे पहले चीज हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में विवाजित कर हाइड्रोजन प्राप्त किया जाता है देखिए जल से जो जल को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग कर दिया जाता है तो जो हो जानते है जल का सुत्र जो राशाइनिक सुत्र होता है इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन क संपन कियाजाता था जो जल एजटु ओसे अलग करनी की जो परकुरिया होगी एक मसीन मान लिज़े आप तो यह आप लोग को याद रखना है और इस परकिलिया में जिवास मिंधन अधारित उर्जा का पर्योग होता है उत्पाद के रूप में आपको हैडोजन प्राप्स होता है अधिन नवी करनिये शौर उर्जा की बात की जाए उर्जा का परोग किया जाया तो बनने वाले हैडोजन ग्रिन का हलागी क्योंकि यह इसमें तनिक भी कार्बन का उसर्जन नहीं होता आपन कर्णि पार्टिकूल्स का उसर्जन नहीं होता है तो यह सर्द कीजिए हमलोग को समयना होगा एक सकेर्ड कूल कीज़ेगा ताकि में एक बाल फिर से और यह लेलू पे प्रिभाu स्टार्ट होगी है नहीं हुआ है चलिए है चलिए है अब उर्जा अंतराश्टी उर्जा अस्थनांतरन सुल्क 25 वर्ष के लिए माप करने की बात किजारी इसमें अलग को ग्रीन हैडृजन यह सरी करेगा करेगा उतपादन करेगा तो उसके लिए क्या किया जाएगा 25 वर्ष के लिए जो स्तनांतरन सुल्क होता हो वो माफ कर दिया जाएगा ग्रिन हाइडोजन और अमोनिया उत्पादों को प्रात्मिक्ता से पावर ग्रिट से जोड़ने के विश्यस ध्यान दिया जाएगा तो देखिए यहाँ पर हम लोग परलोभन भी दे रहे हैं ताकि जो भी कमपनिया है न सुरुवाती दोर में वो इन्सफार्श्ट्रक्य को दबलग पर सके इसके उत्पादन के लिए तो इस प्रकार की यह चीजों को कवर किया जाता है इसलिए बहुत जरूरी है कि हम लोगों को सरकार को संदर में जिज्दे ले जाने चाहिए और देखिए इसके संदर में केंद्री जो प्रियारन मंत्री भूपेंद्र यादो जी जो है बीते वस राइसिन राइसिन जो हिल्स है डायलोग होता है इस पर मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूँ आप लोगों को राइसिना डायलोग तो बताईएगा ये क्य तो इतना इंपोर्टेंट है दूसरा किसकी सुरुवात कव से की गई है राइसिन डालोग लास्ट में कव जारी हुआ है उसके मुद्दे क्या थे विशय क्या थे लास्ट जो जारी किया गया है उसके मुद्दे क्या थे उसको आप लोग मुझे बताईएगा इसी में बात करने के समधाना विल्स्टर की जाई है उसकी समस्याओं के समधान में अगर्नी भूमिका उठाएगा यह यह जो ग्रीन हिड्रोजन के प्रगति yol लेकर अगई है और मुशन लेकर आए गजय है क्योंकि Green Hydrogen के छेत में निदर्लेंड एक भी से सस्थान रखता है विस भर में बन रही है निथियां उसी में संदर में देखिएगा कि देश जहां पर न केवल उत्पादन के लिए निथियां बना कर लागू कर रहे हैं वहीं निवेस कर रहे हैं बलकि सहयोग की भी खोज कर अठाथ परस्पर सहयोग परस्पर निवेस की बात की जा रही है ताकि हम एक बहतर वातारण को निश्चित किया जा सके लक्ष जो निधारित कियेगे Green Hydrogen के संदर में स्वक्ष पर्यावरन के संदर में उन सब चीजों को कभर किया जाएगा चलिए इसी करम में देखिए बीते वर्ष निधर लेंड एक प्रस्ताव दिया था भारत को जिसके अरुसा भारत में उरोप के लिए Green Hydrogen निर्याथ हब बनने की संभावना है निधर लेंड के जलवाई दूथ है प्रिंस जेमी दी बर्वन दी पार्मे याद नाम रखेएगा इनको अगर याद कर सकीएगा अप लो तो या तो डी पार्मे याद रखेएगा इससे भी काम चलिएगा या जेमी नाम याद रखेगा, प्रिंस जेमी भी आप याद कर सकते हैं, किसी भी तरीके से इनका नाम याद रखना है, इनके द्वारा ये कथन कहा गया था, दोनों देशा था, निदरलेंड और भारत, ग्रीन हाइडोजन के बैपार में समरिद करने की छमता है, क्योंकि इस में देखिए एक बात और भी है, अंतराश्टी पहचान बनाने में लगा हुआ है भारत जिसने बैंगरूर वैस्वी कमपनी जो है, अहोमियम, उसने इंटरनेशनल ने क्या किया है, कि एक सवयंतर स्थापित किया है बैंगरूर में, जहां पर भारत के पहले ग्रीन हाइड किसी प्रकाय का कोई दिक्कत नहीं है, चलिए, अब देखिए ग्लासगो में कुछ बातें की गई थी, जिस पर मैंने चर्चा भी किया था, पहले के नियूज में की कोप 246 ग्लासगो सम्मिलन है, वहाँ पर भारत के जो परधान मंत्री हैं, उनके द्वारा क्या किया गया ह कि भारत के नियर जिरो सरजन का देश बनाने के लिए परतिवत्ता, सरकाली और निजी उकरम के दूप योगिता की बात की गई थी, और मैं आपको बताया था, अगर इस पर काके कुछ भी लक्ष प्राप्त करने हैं, उसमें पी-पी मोड पर काम करना बहुत जुरूरी है, पब्लिक प्राइवेट पार्टर्शिक के अधार पर काम करना बहुत जुरूरी है, नहीं तो चीजे आपको प्राप्त नहीं होगी, क्योंकि नए-ने नवाचार आपको प्राप्त करने होगे, बहुत से इंफास्ट्रक्चर डवलप करना होगा, तो सहयोग बहुत जुरू प्राप्त करने के लिए क्या काटेगरी होता, इसे आप लोग बताईएगा, तो इसने लक्ष रखाया क्या आयोसी इस्थापना इंडियन ओयल अप्रेशन जो है उसने एक लाग साथ हजार बेरल परती दिन चमता ओले ग्रीन हाइडोजन प्रांट लगा रहा है कम्पनी का लक्षे कि दोजाद 24 तक 10% ग्रीन इंधन का उप्योग कर सके है तो एक लाग साथ हजार बेरल परती चम क्लास स्टार्ट हो गई है उसका भी टेंसन हमें को देखना पड़ता है इसलिए खाक किजिएगा गैस अथरोटी अप इंडिया लिमिटेड याद रखिएगा इसमें 10 मेगावाट ग्रीन हाइडोजन प्लांट लगाने की भी बात की गई है एंटी पीसी गुजरात में 4.7 गिगावाट का इस अन्य आपको मेगा प्रोजेक्ट चल रहा है उससे भी याद रखिएगा कहीं अगर पूछे तो आप लोगों को छुटना नहीं चाहिए इनके साथ उप्योग हो सकता है कहां कहां इसका उप्योग किया जा सकता है घरिलो उप्योग में किया जा सकता है पॉटिबल पावर सोर्स में करते हैं इसका कर सकते हैं साथ रसायन लोग इस टील द्द्ध ऊप्योगों में इसका उप्योग किया जा सकता तो अगर प्रस्न पुछ दे तो आपको इससब में तेंसा नहीं लेना है नेजी छ क्षेथर का भूमी का क्या है इसे दे आपक्रो के बज़ाए hydrogen का उप्योग करेगी तो जहां रखिएगा आने वाले कुछ समय में बहुत से निज़ी कमपनियां जो है वो भी अपना green project पुरा कर लेगी जिसके बाद हम लों इस सब चीजों को cover कर सकेगी अधानी समू भी माय टेली मॉंट जो टेकनी मॉंट है उसके साथ मिलकर green hydrogen उत्पादों का कदम बढ़ा रहा है और अस्थान में यह समू है उसके green hydrogen ammonia project लगा रहा है तो यह सब चीजे आपको इंधन पुल मिला के यहां बात यह है कि देखिए डाटा और याद आखिएगा यहां पर उर्जा एवन संसाधन संस्थान जो टेरी है उसकी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में भायरत hydrogen मांग में साथ लाख टन परतिवर्ष पूल अनुमाने की 2030 तक hydrogen की कीमत में जो कीमत है वो आधी हो जीगा मानले जब पांच सुर्प्य दे रहा है पर लिटर तो अभी मानले जो उसमें आधी धाई सुर्प्य हो जाएगी दोजग चीज तक पर इतना रिट नहीं होता है मैं एक आकराद बता रहा हूं आखो तो यहां पर ध्यान देने वाली बात है इससे क्या होगा टोटर इन सब आखड़ों को बेहता तरीके से आप लोग कवर की देगा जितना वी चीज दिया एक सो साथ अरब डॉलर के सरवादिक विदेशी मुझ्जा परतिवर्ष भारत उर्जायात कर्भ पर ब्या करता है जो इससे हम लोग निजात मिलेगा गीगा टन कार्वन उसरजन जो है कार्वन डाक्साइव भारत कम कर सकेगा इस लक्ष पर प्रोजेक्ट है तो अगर सफल बनाता है तो पान सो गीगावाट नवी करनी उर्जावत पादम भारत वो बहाद परतिवस्तीन दो जर्तिस तक लक्ष तैय करेगा यह सब चीजे आ आखड़े आपके लिए उसके साथ तालमेन आपनों कीजेगा जैसे भारत में इसके जो जिवास इंदन के जो लक्ष रखाया समापती के लिए और जो हम परियावनी या जो नवी करनी उर्जा का उप्योग करेंगे उसको लक्ष प्राप्त करने के लिए एक सहयो का काम करे चाथ पी आईये योजना के तरफ बहुत से कारे निजी किये गए हैं जिसमें हमको और अचना निर्मान के लिए जरूरी है कि हम कम इंधन अठाथ कम मुल्य की लागत पर इंधन प्राप्त करें तो इसके लिए भी यह ग्रीन हाइडोजन काम करेंगा चाहती साथ भारत में इन्फा स्ट्रक्चर को डवलप करने में ग्रीन प्रोजेक्ट बहुत महत्पूल काम करेंगा देखिए एक प्रोजेक्ट का निवान करने से हैं बहुत से इसके अम्रेला योजना के रूप में देखा जाता है इससे अन भी सेक्टर डवलप होते हैं रोजगार क्रियेट हो सोच के लिए इतने वड़े रोजगार के शेक्टर डवलप होंगे आपको आपरा भी दिया गया था तिसरा ये आपको चौथा इसका एका महत्पूल कारण हो सकता है ये कि ये भी कारण आप मान करेंगे हम अंतराष्टी रूप से बेहतर संयोजक के रूप में काम कर सकते क कि लश प्राप्ति करने के लिए आभी कल ही मैंने आप लोगों को डाटा दिया था ना बताया था कि भारत लच्षे से जो टार्गेट लख्ष उससे पहले अपने लख्ष को प्रास्त कर रहा है तो अंतराष्टी अस्तर पर भारत को एक जिम्मेवार राष्ट के तौर पर जाने जाने लगेगा इसलिए मैं कुछ दिन पहले ही बोल रहा हूं कि लगतार भारत उस दिशा में बढ़ रहा है जहां पर responsibility सबसे important चत्थ हो जाता है तो आप लोग को ध्यान रखना है Green Hydrogen Project के तौर पर कभी प्रस्ण पूछे तो में इन सब चीजों को लाब क्या होगा Green Hydrogen Mission उसमें जो Green Project लगाया जा रहा है हब बनाया जाने का परियास जो किया जा रहा है उससे भारत के लाब केवल आर्थिक ही नहीं होने वाले है आपको राजनितिक भी लाब होने वाले है शमाजिक लाब भी होने वाले है और हमें अंतराष्टिये रूप से जो ख्याती प होने वाला है तो ध्यान रखिएगा आपको क्या करना इसके बहुर डायवेंशनल चीजों को कवर करना है जो मैं आपको पॉइंट राइट कवर किया हो ठीक है चलिए नेश्टम लोग बात करेंगे देखिए तलाक सुधा मुश्लिम महिला पूरुपती से जीवन भर गुजारा भच्ता पाने के हगतार है आपको इलहाबाद हाई कोट के द्वारा कहा गया यह क्यों आपके लिए इंपोर्टेंट हो जाता है खास कर उन मुश्लिम महिलाओं के लिए कि आपको यह न्यूज कवर करना है आपको यह न्यूज में काम नहीं देगा पर इंट्रिव्यू में बहुत बहुत तरीके से यह काम कर सकता है अगर आपको महिला ससक्ति मुस्लिम महिला ससक्ति करन के संदर्व पूछे या तो महिलाओं में महिलाओं का अंतर पूछे कैसे कहा पर उनके साथ गैर बराबरी की जा रही है महिलाओं में महिलाओं का साथ गैर बराबरी उस टॉपिक में आपको यह आपको कवर करेगा यह जो आपको हाई कोट का फैसला है क्यों हिंदू महिलाओं को कब का गुजारा भात्ता के संदर में मिल चुका आप लोग को पता है आज तक देखिए आज इसके चीज़ों को लेकर बाते चर्चा हो रहे मुस्लिम मेलाओं में कि कोट को सरस्थाओं को और अजन्सियों को ये लग रहा है कि इसे गुजारा भत्ता कर देना चाहिए आपको कब तक देना चाहिए जीवन भर गुजारा भत्ता जब तो उसकी मिर्ट्यू नहीं हो जाती है तब तक देना है मिर्ट्यू मंदब प्राकेटिंग मिर्ट्यू और इस पकार से चीज़ों को कवर करता है तो यह देखिए यहाँ पर एक कोट का देखिए भर्डिक है ना उसमें कुछ बाती की गई उससे आप लोग जरू समझे जो में लगतार आप लोग को बोलता था वो बेहतर ग्यानी भी नहीं है अठात कुरान को संदर्भित जो चीजों को लेकर अभी वर्तमान संदर में समझा नहीं पाते हैं केवल बे तुकी बातों को संदर में कुरान का प्रस्तृति करन कर रहें उसके संदर में एक सुप्रीम कोट के द्वारा बहुत असपष्ट और एक महिन रेखा आपको खीची आज है आज इसको समझने की जो रहता और सभी लोग मुश्लिम जो है वो इस लाइन को जरूर याद रखिएगा समझिएगा तुलना कीजिएगा क्या ये इनके द्वारा बोला गया है कि पवित्र कुलान जो सरीफ है कुरान सरीफ है सोहर पर तलाग के बाद अपने पूरु पत्नी का खया लखने का आदेश देता है देता है पर वर्तमान में चीजे क्या हो रही थी देता तो है गरंथ आपके जो है पाक गरंथ है वो आपको देते है आदेश की आपको ऐसा करना है तो क्या वैक्ति वैसा आदेश पालन करता है ये स्वेप पुरुस वर्गों को सोचने की जोरत है, अगर नहीं करता है, इसका मतलब वो दोहरी चरित्र को अपनाता है, एक पहला प्रस्म दे रहा है, यहाँ पर सवाल दे रहा है, अब मैं बस आपको प्रस्म इसमें कुछ दिमेरिट समेरिट नहीं ढून रहा है, जो इसक समाज में लोकतांतिक देश में रहना चाहते हैं, लोकतांतिक देश में अपने आच्रम बहवार करना चाहते हैं, तो आपके माइंड नेरो नहीं होने चाहिए, ठीक ना, सबसे पहले तो आपको यह समझने चाहिए, आपके माइंड को बहता तरीके सोचने समझने की सक्ति डवलप करनी चाहिए इसके अर्थ क्या निगाल रही है ये समझने की जुरत है अर्था जो भी मुस्लिम वर्ग अभी तक नहीं दे रहा होगा इसका मतलब वो पुरान जो पाक पुरान है उसके मुल तत्तो को नहीं समझा इसका मतलब मैं लगतार आपको बोलता था ना सोच क कल्यानकारी मानवा अधिकार को सरच्छित करने वाला है लेंगिक समाजिक न्याय दिलाने का कानून है उसकी व्याख्या उसकी ही तर्चपक की जाने चाहिए मैं आपको क्या लाचार बोलता था कि जब मूल रूप से जब इसलाम आया उसमें जो भी गरंथे जो भी चीजे अर्थ निकार है ये सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है तो वहाँ पर वर्तमान सदर में हम क्या बात करते हैं कल्यानकारी राज की बात करते हैं मानवाधिकार की बात करते हैं लेंगिक समानता की बात करते हैं समाजिक न्याई की बात करते हैं यही वर्तमान सवरूप है न आपको मैं समझाता था नोजिन याद कीजिएगा जाके वो वीडियो देखिएगा उसमें मैं यही सब्दों का पयोग करता था जो आप लोग को कहीं न कहीं समझ में नहीं आता है उन्हें बोलते होंगे मैं बस यही बताना चाहता था और देखि आज जो हाइकोट है उन्होंने वही सब्दों का पूर्णाविर्टी किया जो मैं आपको उन्सके संदर में बताता था कि वर्तमान में क्या तत्थ है वर्तमान में हम लोग कल्यानकारी राची की बात करते हैं उसको हम लोग आज के संदर में समझने का परियास कर रहे हैं अगर कुछ बाते की जा रही है उसको पहले आज के संदर में समझिए जो 2-2,000 साल पहले जो चीजे थी उसको अगर अभी थोपने का परियास कीजेगा अभी चीजों को उसके संदर में इंटर्प्रेट करने की कोशिस कीजेगा तो समस्या यहीं उत्पन होगा आपको कोई भी बाते करने हैं तो उसकी मौलिक्ता को रखिए ध्यान में मौलिक्ता को ध्यान में रखता है इसके मुल्टत्व कुछ होंगे न अब मैंने पुरा कुरान नहीं पढ़ा हूँ फिर भी मैं इतना तो समझ सकता हूँ न कुछ उसके मुल्टत्व होंगे कुछ मुल्टत्व अर्था जैसे हमारे सविधान के कुछ मुल्टत्व है मुल्धाचा है है न मुल्धाचा तो वैसे भी कुरान के कुछ मुल्धाचा होंगे उसको हम लोग को उन्नत करने की जुरत है जिसमें एक इस कॉंसेट को समझने की जुरत है तो आपसे कभी भी प्रस्न पूछेगा जो भी मुस्लिम कंडेट है या हिंदू जो भी है स्रीकिस किजएगा कि जितने भी पवित्र गंजन है वो गीता हो रमायन हो गुरान हो यह तो और आप को सिख लोगों का इसाई लोगों का जैन धर्म लोगों का सभी का मूल् तत्ब यही चिपा हुआ है आपको इसे हम लोगों जतना जल्दी समझ हिए उस समयने की जुरत है चलिए अ गुजारा भत्ता के लिए मस्टेट के समझ अरजी दाकिल करनी परती थी और यह जो मामला था देखे जाहिए खातुन का मामला था जिसमें परिवार जो नयाले होता है फैमली कोट होता है गाजी पूर्णे केवल इदध की अउधी अब इदध की अउधी में जो गुजारा भत्ता की बात की जाती है एक सक्वेन रुख जैएगा थोड़ा का ठोड़ासा थोड़ासा जी अब हो गया सही इस गुजारा भत्ता दिलाने का आदेश दिया जिसे हाई कोट ने खारिच करते हुए बोला कि आपको क्या करना होगा जिस तरह के अनलोग वो प्राप्तोता अन महिलाओं को गुजारा भत्ता पाने का अधिकार है जीवन भर वैसे ही आप इसको देने का बुश्णी महिलाओ मैं जो बाते कह रहा हूं असपश सब्दों में बोलता हूं उसको समझने की जुरत उस पर विवात खड़ा करने की जुरत नहीं है तुष्टी करन की राजनिती में हमने अन धर्मों के अधिकारों की तो ब्याख्या बहुत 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 तरीके से किये होनी भी चाहिए क्या तुष्टी करन की राजनिती में क्या हमने मुश्लिम वर्गों की महिलाओं के अधिकारों की रक्षा की बात हूत उतने जोर सोर से की जितने अनवर्गों के लिए करते हैं तो सबसे बहला सवाल है उन सोसाइटी के गुद्धी जीवी लोगों का कि इस प्रकार की दोहरी निती क्यों चरित लेकर आते हैं ये समझने की जुरत है आपको यहां से प्रस्म पुछा जाता है दूसरा खास कर मुस्लिम महिलाओं में म मुस्लिम वर्गों से मुस्लिम महिलाओं से भी पूछा जाता कि आपकी वास्तविक्ता वास्तविक पहचान किस चीजों से है आप किस चीजों से अपना में पहचान बनाना चाहते हैं आप उस तरीके से कि आपके ही वर्ग में आपके कुछ लोगों के द्वारा आपको जाएंगिक समानता उसके अधार पर तिसरा ये प्रस्फन सबसे इंपोर्टेंट आपको ये समझने की जुरत है कि क्या पुरूस वादी सोच केवल अनधर्मों में है या मुश्लिम वरगों में है मुश्लिम वरग में पुरूस तो बोलते हैं कि हम बहुत चीजों को लेकर च चिपे हुए हैं तो आप जितने भी लोग हैं आपको क्या करना है आपको इन मुलतत्व को समझना है चलिए ने श्थमनोں बात करें और चीजों को देखिए आपको जब भी पढ़ाई करते हैं देख्ची समझिएगा तो पढ़ाई करने में या तो लोग क्या करते है पूरी तरह विरोधी हो जाते है जैसे आपको क्या करते है या तो पूरा उसका समर्थक हो जाते है पर एक एस्परेंट है आप है न एस्परेंट है यहाँ पक्ष भी पक्ष देख लिजेगा यहाँ पक्ष हो गिया यहाँ भ सकते राजितिक संदर में ऐसा हो सकते पर बैक्तिगत रो या एस्परेंट के तौर पर आपको हमेशा इस न्यूट्रल पास पर चलना है अगर नहीं चलिएगा तो आपका कोई भी एक्जाम सेलेक्शन नहीं होगा स्टेट इस्पीस हो या इस्परेंट है तो हर मुद्दे पर आपके पक्ष के पाट और विरोध के पाट पोजिटिव नेगेटिव इंपक्ट को लेकर चलना है तो चीज़े असान हो जाएंगे नहीं तो देखिए और इंटिवी बोर्ड में आप इसका इस्क्यूज नहीं दे सकिएगा कभी इस्क्यूज नहीं दे पाईएगा अगर आप किसी प्रकार से प्रो हो रहे है पोजिटिव या प्रो नेगेटिव हो रहे है तो आठा जिसके तरफ ज्यादा जुकेंगे उसके लिए कोई इस्क्यूज नहीं आपसे मांगेगा आपके सवालों के जवाबों को सुनेगा उसके बाद वो अपना आइडिलोजी से पहले चार दफा सोचिएगा कि इसके वर्तमान सवरूप में क्या डिमांड है इसका मुल तंत्र क्या है इसे समझने की जुरत है तो इसने क्या किया है देखिया सवालिया निसान बहुत कुछ चोड़ा है जिसमें शासन पर सासन के साथ सासन पर सासन का किरकिरी हुआ ही हुआ है कुछ रिष्टे भी किरकिरे हो रहे हैं उसके रिष्टे के जो मर्यादा उसकी भी किरकिरी होने वाली है क्योंकि उसी और बढ़ रहा है सब चीज़े और समाजिक दाइत्व क्या रह गिया है इसको कोई समझने की जो रखता है चलिए very good सभी लोग का कोमेंट आ रहा है लाइब क्लास जो जीए कैपसुल स्रीज चल रहा है आप लोग सभी लोग इतने भी यहाँ पर मेरे वीडियो सुन रहे न आप लोग जीएस कैपसुल एक बार जरूर देखिए जीएस कैपसुल 2.0 युक देखिए क्या हुआ सासन पर सासन के संदर में देखिए बार बार PCR कॉल होने के बावजूद भी मोके पर नहीं पहुच पाएगी जो दिल्ली सरकार दिल्ली की बेवस्ता सासन पर सासन जो है अब ये नहीं मैं पढ़ूँगा कि ये केजरिवाल के अंडर आता है कि ये अब देखिए जो भी लोग इसको सोचेंगे पढ़ेंगे ना उसमें नेगेटिव हमेशा बाते जाएंगे कोई भी आम बैक्ति होगा कि जब हमें जरुत होती है तो ये सब PCR किस काम का जब हमें सपोर्ट ही नहीं करता जरुत के वक्तों तो इतनी बड़ी और सरचना निर्मान किस बात का या तो हम खर्च क्यों करेंगे हम टेक्स क्यों प्रुप और सक्षम परशासन बनाने के लिए सक्षम लोगों का होना बहुत जुरुरी है सबसे पहला तो ये समझने की जुरुत है जो यह समझ सके कि ये अगर दो बज़े रात तिन बज़े रात किसी का PCR पर परसाचन में इस प्रकाय का सोच विचार डवलप नहीं है तो कैसे किसी सिस्टम को सुधारा जा सकता है आप सोच के देखिए अगर दीन में होता तो चीजों को दीन में भी ऐसा हो तो नहीं होना चाहिए PCR कोल तुरंत रिसीब करना चाहिए और मौके पर पहुचना चाहिए पर यहां रात है और दो से धाय तीन बज रहे हैं उस इस्तिती में आपको पर PCR कोल आ रहा है तो फिर भी आपने तौरित करवाई नहीं किया इसका मतलब सिस्टम में कुछ परसिक्षन के अस्तर पर कमिया ह कुछ न्युक्तियों के अधार पर कमिया है साथी साथ कुछ न्युक्ति परकिरिया में कुछ लगतार हम लोग रिव्यू नहीं करते ऐसे अफसरों के अगर सोच लिजे ऐसे अफसर रहेंगे अगर एक परसासन में ऐसे अफसर लगतार बने रहेंगे तो उस परसासन में कि कि जब तक आप एसी रूम में बैठ कर नियम बनाईएगा ना तो धरातल पर यही समस्या उत्पन होगी तो इस परकार के नो पेसी आर्वे नहीं पकड़ सकी आरोपियों को सोचके देखिए अब यह अलग मुद्दा है क्या इसके मामले थे मैं उसकी बात नहीं करूंगा इस मैं यहां बात कर रहा हूं ब्यवस्थाओं के तवरित नहीं आए पर जो आपको पेपर फोर में आपको केस स्टेडी के तौर पर समझ सकता है या तो फिर इंट्यूविव में आपसे यह पूछा जा सकता है इस घटना के बारे में परसासनिक और छमता को प्रस्ण करके पर थी उसके बाद आपको यूपी में बहुत से ऐसे घटना करम हुए है अलातार आपको फिर हाले में दो चार घटनाएं हुए जा आप महिलाओं का बोडी काट के ठेका गया अभी तर सिस्टम क्या करी यह सथ पर आपको सवाल पूछा जा सकता है इसे क्या कारण है उसके पीछे के संदर में दो तिन चीजे याद रखिएगा सीधा एक लाय में बोलेगा एसी रूम में बैठ कर अगर हम चीजों को अभी भी हम सुधार करना चाहेंगे तो धरात लिए अस्तर पर यही सब छोटे छोटे चीजे हम लोग प्राप्त करेंगे उसका आप्पूट यह तर रहेगा फिर एक कोई घटना इसके बाद हो जाएगी सोचके देखिएगा इस प्रसन चीन आपको पेपर फोर में यह कनबर्ट करता है के स्टेट पीसेस वाले स्टुडेंट है वो भी अपने इंटिवू के लिए इस चीज़ को त्यार करके रखिएगा इस प्रसन आप जो बाते हम मैंने बोला है जिस संदर में आपको समझाया पुलिसिंग सुधार के बारे में पहले के वीडियो में उसके संदर में अगर हम ऐसे नहीं सुधार करेंगे तो इसका धरातली अस्तरपर परणाम ऐसे ही भोगतने को पड़ेगा कि सिस्टम में हम लाखो क्रोड र नहीं कि अगर परिवार के साथ चोटी बच्ची है चोटे बच्चे उसके सामने गाली ग्लोज से बाद उसके मानसिक जीवन पर कैसा परभाव पड़ेगा यहां तक कि समझ नहीं है छोटे से माल लेज़े आप रोट कर जाते है छोड़ा से तो गाली ग्लोज करना शुरू चलिए नेस्ट हम लोग बात करेंगे अब हम लोग बात करने वाले हैं किस पर बात करने वाले देखिए हाली में पंजाब और हर्याना को लेकर सतलूज नदी पर लिंग योजना को लेकर जल विवात चल रहा है नहा निर्मान के संदर में हाली में नदी जल बटवारे के सं प्रीविणच के संदर में चर्चा सभी को आप लोग को इस देख लेना है उसके बाद हम लोग को चर्चा करेंगे इसके सब पाट पर कैसे यह सब लिंक जरूरी है 1981 में यह नदी जल विवाद सुरू आथा तैची पंजाब हरियाना के मावले में नदी जल विवाद क्या है इस पर लो चर्चा करेंगे इसमें सबसे पहले आप लोग को याद रखना है यह टॉपिक आपको EPSC के GS PEPER 2 में नियादे करन यह नदी जल विवाद से समझने इस टॉपिक को खबर करता है चलिए तो भारत में कई नदी नदियां एती हैं जहां पर जल विवाद जल बटवारे को लेकर कई राज़ुन में विवाद है तो कुछ नदी जल विवाद हम लोग देखेंगे उसके बाद आप लोगों को याद रखना है रावियन ब्यास जल विवाद याद रखेगा नदी जल विवाद पंजाब हरियाना लिखा गया हरियाना राजस्थान याद रखेगा कावेरी नदी जल विवाद केरल केरल करनाटक और तमिलाडु पदुचरी नर्मदा जल नदी जल विवाद, मदपर्देश, गुजरात, महराष्ट, राष्थान के बीच विवाद है किष्णा नदी जल विवाद, महराष्ट, आंदरपर्देश, करनाटक, तेलंगाना के बीच गोधावरी नदी-जलविवाद महाराश्ण, अंदरपड़िस, करनाटक, मदपरदिस और उडिसा के बीच तो इतने नदी-जलविवाद भारत में है और लगवं 25 से 26 नदी-जलविवाद आपको भारत में है चोटे बड़े सभी मिलाता है पर महत्मूल नदी जल विवाद बटवारा आपको अथात नदियों के जल का बटवारा मालिजी उस से नीचे तक जो नदियां बह रही है मालिजी एक तक ये इंडिया है इंडिया में उपर से नीचे तक जल जो उपरी अस्तर से नीचे की बढ़ कर जा रही है जल फिर जैसे नदी जल विवाद है ऐसे नदी जल विवाद है इसमें राज्यों के बटवारे के लिए दो या दो से अधिक राज्यों के बटवारे से सम्मंदित विवाद बार बार आते हैं उस पर आपको यह टॉपिक आपको बहुत इंपोर्ड़ यहां से प्रस्लिंग की पेसी ने लगतार पूछा है तो इस विधान के भाग आपको 11 में आएगा यह 262 अनुछे तो इसे याद रखना है अब नोट याद रखना है दो तीन चीजे याद रखना है अनुछे 262 अंतरगत उच्तम नियाले को इस मामे में नियाइक पुर्वालोकन या सुनवाईक अधिकार से वन्चित किया गया था सं किल्टी क्लास में कवर किया जिनको याद होगा वो याद रखे होंगे अब है यहां कि 262 के तहट जो भाग इगारा के तहट केंदराज संबंदों को असपश्ट करता है तो भाग इगारा क्या करता है केंदराज संबंदों को जिसमें क्या करता है 262 में आपको नदी जल ब नदी बोड अधिनिया 1956 और अंतराजिये नदी जल अधिनिया 1956 याद रखिएगा इसको याद रखिएगा नदी बोड 1956 के तहट क्या किया गया है अंतराजिये नदी घाटियों के नीमन और विकास के लिए केन सरकार द्वारा नदी बोडों की अस्थापना का परधान करता है उन्हें सलाह देने से सम्मंदित राज सरकारों के अनरोध पर एक नदी वोड की अर्थापना की जाएगी। दो तिन चीजे याद रखिएगा कि अंतरकार नियुक्ति करेगी इसकी अनरोध करेगा राज सरकार की हाँ फालना हमको नदी जल से सम्मंदित कुछ विवाद हो रहा है उसको डिस्पूर्स समाप करने के लिए एक गोड की अर्थापना करेगी। अनरोध नदी तो करेगा करेगी। तो ध्याना किएगा कि नियाधिकरन एक अध्यक्ष होगा दो अनसदस होगे जिसमें भारत का मुख नियाधिस उच्तम नियाले का हो सकता है सुप्रिम कोट का और उच नियाले के नियाधिस को मनुनित किया जा सकता है तो ध्याना किएगा सुप्रिम कोट का स्टेटस इसे प पूकि जो सुप्रीं में कोड गज होंगे या हाई कोड कर जज होंगे वहों क्या होंगे दो आनुप करता याथी स्लाह केवल सलाह देने के लिए ठीक अब नोट यहां याद रखिए जिनको जल से समंदी स्वेधन सिल मुद्डों को निप्टाने का अनुबह होगा जो यह दोनों होंगे ना तो आकलन करता है वेसे सक उसको स्वेधन सिल मुद्डे जल से समंदी स्वेधन सिल मुद्डे की जनकार इसके लिए चलिए इसके बाद याद रखेगा जो इंटर स्टेट जो रिविलियर्ट वाटर डिस्पूट है उसको कानुन जो अंतराजी जल विवात कानुन रिविशुशंपन के प्रवधानों कनुसा नियाधेकरन को अपनी रिपोर्ट की फैसले तीन वर्ष की ओधी की भ क्यालकरम के रूप में देखा जाता है वहाँ विवाद बहुत दिनों से जल रहा है इसके अन पच्छ भी है बहुत से विवाद लंबे है दस साल विस साल के भी है पर फैसले के संदर में फैसले आ चुके है पर फैसलों का पुना फैसला होता जाने पुन विचार होता है इ अगर माले जो नियाधिकरम कुछ और समय मांगे तो उसको दो वर्स बढ़ा दिया जाता है पांच वर्स के अंदर उस फैसले को सुना देता है फैसला कुछ भी एक्स वाई जेट कुछ भी हो सकता है अब इस एक्स वाई जेट पर पुनविचार के लिए भी जो राज्य में डिश्पूट होगा नदी जल विवाद को लेकर वो पुनविचार कर सकता है तो मामला जदा घीज़ आता है तो समझिएगा फैसला तो आ जाता है पर अंतिम फैसला नहीं होता है अब नोट यहाँ याद रखिएगा अधिनियम के अंतर गद था था तो निश्व चपन का नयाले के निर्ने के बराबर होता था सुप्रीम कोट के निर्ने के बराबर होता है और क्या आपको मेला बताया था दो या दो से अधिक राज्यों का विवाद हो या किंद और राज्यों के विवाद हो किंद या दो या दो से अधिक राज्यों के विवाद हो तो वो क्या ह उच्तम नियाले का प्रारंबिक छेत्राधिकार होता है। प्रारंबिक छेत्राधिकार होता है। प्रारंबिक छेत्राधिकार होता है। प्रारंबिक छेत्राधिकार होता है। प्रांबिक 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 करता है। अरुद या रोकने से रोत करता है। मालनेजे अब इंडिया का कोई है। अब यहां पर बमपूत नदी आ रही है। यहां डेम बना देगा चीन। दस बीस पचास डेम बना देगा। तारे जल को रोक लेगा। ऐसे ही मांली जे भारतिव Twitch शेतर से जारा है पाकिस्तान में फिक में जल जारा है पाकिस्तान में अब इंडिया चाहे यहाँ पम सारे इसके नदी को सिंदू को खलना सभी जितने भी पांच नदी है पांच तत्व है उसके बड़े-बड़े डैम लगा दे बना दे आप पाकिस्तान पानी ही नहीं जाने दे ऐसा होता है बात सुनते हूंगे आपको वाटर वार इसको कैसे में सॉल्व करेंगे कि ऐसा ना भारत कर सके ना ऐसा चीन कर सके या विश्व में अन देश ना कर सके जो भी जहां भी जल अंतराश्टी जल अदाब पदान होता है उसकी बात हो रही है इसी सिधानता पालन किया जाता है शंपून पादेशिक अखंता सिधान जिसके ताद बहाव प्राकितिक बहा क्या होता है और हर नदी का प्राकृति बहाव का अस्तर अलग-अलग होता है ये भी आप लोग को डिखाएं रखना है तो चलिए मैंने सिंदु जल विवाद हुआ था उसमें बहाव छेतर की चर्चा कीती कितना बहाव आप लोग सभी नदी का होना चाहिए तो सिंदु का ब बहाव चिनाओ का बहाव उसके बाद व्यास का बहाव चिनाओ सभी का मैंने सभी नदी जो पांच तत्म नदी है उसकी चर्चा किया था तो आप फटा फट कॉमेंट में लिख दीजेगा जो सिंदु घाटी प्रयुद्ना के ताद जो नदी इसकुर जो समाप करने के ब्रंपुत नदी का बहाव लेवल क्या है मैंने पहले भी चर्चा किया हूँ अगर आप लोग एक्टिम मोड में होंगे तो ज़रूरी याद रखेंगे चलिए नेश्ठ हम लों बात करेंगे नियाय संगत विभाजन का सिधानत याद रखें इसमें जोरत के अनुसार नद जल्की प्रात्मिक्ता तैकर की जाते है यह भी होता है अब देखें इंडिया आप पाकिस्तान का ही संदर में समझाओंगा ताकि संबघ सके और बन शो में भी सभी देशों में लाग होगा बस इंडिया पाकिस्तान किंप अपनाया जाता है अंतराश्टी जो नदियां बटवारा रहा है एक सीमा से दुसे सीमा में जाएगा तो उसमें क्या होगा मान लिजे पाकिस्तान और सूखा आ गया तो क्या करेगा भारत में सूखे का दौर चल रहा है अब मान लिजे बहुत सा बेरिया लगा दिया है बहुत से आपको डेम बनाए पानी को स्टो रखे हुए तो क्या करेगा पाइस्तान इंटरनेशनल डिस्पूट के तब भारत के साथ जो समझोते किये हैं उसके तब भारत से रिक्वेस्ट करेगा मेरे याँ सुखा पड़ा हो तो आप पानी को छोड़ी अपन पानी क्या हो सकता उसकी पूर्ती की जाएगी उसके लिए यह क्या करेगा इस नियम का परियोकर नियाय संगत विभाजन विशेज परिष्थिति में ऐसा किया जाता है किया जाना चाहिए भी हम प्राकृतिक संसादनों का अकेला दोहन नहीं कर सकते कोई भी देश हो अब म कि हाली में कल का मामला था अफगानिस्तान और पाकिस्तान के भी पाकिस्तान अफगानिस्तान ने क्या क्या है अफगानिस्तान एक पोस्टर दिखा कर पाकिस्तान को धमकाया है क्या बोला रहे कि 1971 में जो आप लोग समझे समझोता कि यह तैना मेरे डिस्पूट चेतर में आईएगा तो वही हाल हम लोगी करेंगे जो सोच लिए अब आफगानिस्तान के तरफ से भी पिटाने वाले हैं इंडिया के तरफ से भी पिटाने वाले तो यह समझे कि ऐसी श्रीप्रों के इस के दिस्वा जर्ट्र नाइश आम जनता उसका लाब ले सके यह बात भूरा हू सब देश की अपनी अपनी प्रात्मिक्ताएं है अब देखिए अहाँ पर एक बात याद रखिएगा कि भारत में सिंदू, कृष्णा, गोदावरी नदियों का बटवारा इसी अधार पर किया गया है नियाय संगत विवाजन सिंदू नदियों पाकिस्तान के साथ है ना कृष्णा और गोदावरी नदि बटवारा इसी के संदर में किया गया है कि आवसक्ता के अनुसार जो जरुत है प्रात्मिक्ता के अधार पर नदियों का बटवारा किया गया है नदियों का बटवारा किया गया है अब परिमती छ बहाव के समस्त तटिये देशो नदियों का समान अधितार होगा नदी के जो भी बहाव छेतर है उसके समस्त तटिये छेतर बहाव वा थाद राज्यों का नदियों का समान अधितार होगा इस सिधान के ता जैसे अब इंडिया में देख लिजे इंडिया का उधारन देता ता वो भी इस नियम ते लागू कर सकतें अंतराश्टी जो कानून अंतराश्टी जो लडिया हैं वो भी आपको इस परिनिती छेत्य संपूर्ता का सम्मान करतें जहां पर सभी नदियों का सभी के साथ समान ब्यवार होता है जितना हक करनाटक होगा इस नदी पर कृष्णा नद और सकता के अनुसार पर जलो का बटवारा किया जाएगा तो ध्यान रखिएगा ये सब चीज़े आपको ध्यान में रखना है नदी जल बटवारा और जो डिस्पूट है इसके नदी जल से सम्मंदित लेश्ट क्लास कभी इस पर आएगा तो लोग चर्चा करेगा फिलाल इतना यह दो देखेंगे तार कि सभी चीज़ों को कभर किया जा सकता है चलिए आगे बढ़ते हैं यह तो हो चुका है आगे बढ़ने से पहले क्या करना आप लोग को आप लोग को यूट्टी आइस का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लेना है शेयर करना है और महत् जो पर्चेश कर सकते हैं बहुत लोग प्राइस में है तो आप इसे जरूर ले सकते हैं अब देखिए कल ही बात की गई थी कल आपको परियावरण के संदर इतने और वी एक दोचीन डाटा आया तो इसको क्या करना अपडेट कर लेना जिसमें देखिए बहुत सी बाते की है कि राष्टिय जल मिसन की बात की गई है कि कैसे जल से संबंदित योजना ऐसी रूप रेखा आपको बात की जाएगी कल परियावरण पर आप देखिए मैंने आपको क्या बोला अभी दस से पंदर दिन आपनों को भी है ना की पॉइंट के चक्का में मत रहिएगा अभी यह देखिए नदी जल योजना से संबंदित योजनाओं के संदर में बात करता है और चार परतिसद हिस्यदारी पिर्थी पर जल उपलब्द के स्वक्ष जल अस्त्रोतों के में भारत का है तो यह सब प्रस्ण आपको एक्जाम पीटी में पूशेगा मेंस में आपको उसक पन देश बनाता है दो परतिसद भुभाग विश्व के कुल छेत्वा भारत के पास है देश के कुल छेत्पन 3.28 लाक वर किलुमेटर है ध्यान रखिए गया आपको अठारा परतिसद हिस्यदारी बैस्वी जन संक्याम भारत की है बड़ी अबादी कार हमारी जल क्या हो सक कितात आपको जल के सरक्षन आप वै और भी जो चीज़े हैं उसके लिए किया गया है भारत टेप पहल किया गया है पानी के कम खपत वाले सेनेटरी वेयर के परियोग को बढ़ावाद दिया गया टपकन जो रेन वेज का इन्वर्ष्टिंग किया गया यह सब चीजी यो न पाहित किया जा रहा जल जीवन समंदित मुद्धों के लिए निप्टारा जल सक्ती मन्वाले का गठन किया गया जल सक्ती जीवन मिशन के थाथ जोज़े चौविस तक सभी गामिन परिवारों के पाइप लाइन माजन से पानी उप्लव करानी तो यहां पे प्रसंट का उत दीजेगा बताईएगा चलिए नेश्ट हम लोग बात करेंगे इसी में सुख्ष गंगा मिशन की बात की गई पूल प्रोजेक्ट इसे साथ 408 है पूर्ण किया गया है अब तरह प्रक्रिया में 132 योजनाओं पर कारे हो रहा है तो इसे वाक्रें दीजिएगा 10.8.6 क्रोज से अधिक परिवागों देश में सुथ जल्व क्या पूर्ति की जा रही है 49 स्वक्ष गंगा वियान योजनाओं पर 2,23 में उत्तर परदेश के काम हो रहा है और यह देश का सरवाधिक संख्या रखता है 24 वक्ष गंगाय वियान के बिहार में काम किया जा रहा है और उत्तरा खंड में आपको बंगाल में 15 पंदर योजना है तो सबसे ज़्यादा उत्तर परदेश में क्योंकि गंगाय जाने सबसे ज़्यादा स्थान उत्तर परदेश तो 49 योजना है करना है बस आप छंता रखता है कितना कितना लोग इसको explain करता है देखिए कठीन दौर कैसे रहा है अगामी बजट का यह आपको चर्चा का विशे बनाता है इस पर आपको प्रस प्रस नहीं होगा पर अगामी जो बजट की रूप रेखा उसको आपको समझने में काम देगा जिसमें ये बाते की गई है थोड़ी थोड़ा था हिचकी लग रहा है पता नहीं क्या सुवस मों कोन याद कर रहा है मुझे इसमें भारत के समख जो बजट की चुनोती है मुद्रा स्पिर्ती वैस्विक इस्तेता या तो जो भी हाल के घटना कराम है उसको कितने राजपो में ये जो बजट आने वाला है ना फरवरी में होगा ना उसके लिए चालू वित्वर्स में जीडिपी नॉनिमल जो विर्दी है 15% रहने का अनुमान है अगले वित्वर्स में ये घट का 10.5% से 11% के दायरे में रहा सकता है अर्थ हिया है कि राजस्विर्दी में कुछ करेंगे तो वर्स्विर्दों का प्राप्ट होने वाला है आए प्राप्ट होना कहीं कम होगा इसके संदर में बाते की जारी नेश्ठ है इसी में आपको उर्वरक और इंधन की सब्सीडी के प्रस्नुकों भी बहुत इंपोर्टेंट है आप लोग कोशन बताईएगा कि भ कितने कितने का होता है इसी को ध्यान में रखना इन सब चीजों को समझना है चलिए तो आपको यह सब चीजे याद रखनी चाहिए फट्रिलाजर के संदर में आकड़ा दीजेगा यह भी एक मुद्दा रहेगा क्योंकि अंतराष्टिक कीमत में उताच रहाओ देखने को मिला था वर्तमान में हलाकी नर्मी है पर जब तक आयागा यह बजट उसके संदर में हिसाब को क्या बिगाड़ेगा क्या करेगा इस रिजब बैंक के स्तिती पर कुछ नजर रहेगी वो किस प्रगास से स्टेज लेता है रिजब बैंक किस प्रगास सा और्पूर देता है बजट के लिए यह भी एक इंपोर्टन्ट हैगा और इसके बाद उत्पादन अधारित पुरसाहन यादिन पी एलाई योजना के संद कि हम लोग बजट पर जाएगा एक विस्तित में वीडियो बनाऊंगा उस पर तब तक आपनों को यह जीजे अपडेट रखना है कि हाँ इसमें बेग्राउंट क्या चल रहा है अभी मान लेजे जो वित मंत्री है निर्मला सितारमन जी उनका क्या दिमाग में चल रहा होंगे तो यह याद रखिएगा तो इसे कवर रखिएगा चिक ना चलिए मत दताओं की भगदारी बढ़ाने की पहल की जाए रही है जिसमें आपको यह चर्चा में हाली में आया है ना कि जाक पत्र परनाली के अलग यह प्रस्तावी जो रिमोट इवीयम मसीन की विवस्त कर रहा जिसकी आपको यह जो बुलाया गया सुला जनौली को सभी आठ राज चिसके पार्टिय और संतावन राज अस्तरिय जो पार्टिय आवंतित किया रहा है उसी से संबंदी चीजों को ले कि यह बताता है जिसमें इसके फाइदे क्या है यह एक साथ बहत्तर निवाच सुधार कितने भी किये जा रहे हों देखिएगा यहाँ पर चुनाओं में भाग लेना केवल परवासी भारतिय ही नहीं है थात एक राज से दुसरे राज में रह रहे है उसका ही कारण एक मात कारक नहीं है उसके अनकारक भी है जिसमें यह बात कहा जाता है कि हम रोगों को कुछ सुधार करने की जुरत है जैसे पॉलिंग अजेंटों की ब्रावस्ता रिमोट वोटिंग परकिरिया के तहत काम करने वोटिंग की गिंती करना या तो और भी चीजे हैं उसके तक कुछ संसोधन की बात की गए जो एक्ट में पहले चर्चा किया हूं लोग परतिनीजित अधिनियम 1950 एकावन निर्वाचन संचालन नियम 1961 निर्वाचन राश्टी रजिस्ट्रेक्षन आपको नियम 1960 तो यह से में संसोधन करने की जुरत है और मतदान क्यों नहीं करते हैं उदासी ने उसके पीछे लोगों का मानसिकता सबसे इंपोर्टेंट है मानसिक बहवाद मानसिक बहवाद सबसे इंपोर्टेंट है एक तो कारण है कि हम लोग तकनीक का बहतर परियोग नहीं करवा पारे है अथा देखिए अभी सभी के हाथों में लगवल लोग के हाथों मोबाइल होता है है न जो भी पढ़े लिखे जो बाहर रह रह रहे परिवासी लोग रह उसमें अधिक्तर लोग पस मोबाइल होता है तो हम लोग ये भी तो कर सकते हैं कि ऐसा एप डवलप्मेंट करवा सकते हैं जिस पर उस माध्यम से हम लोग बोटिंग कर सकते हैं अपने छेतर में ऐसा तो हो सकता है न वन रेजिस्ट्रेशन होगा और वो क्या करेगा आप कर तो बिहार में जब भी बोटिंग होगा तो मेरे मोबाइल पर अलट होना चाहिए अब मेरा मोबाइल जहां भी GPS सो कर रहा हूं वहां के सक्षम बैक्ति जो होंगे निर्वाचन अधिकारी होंगे मुझसे कॉंटेट कर सकते हैं या मैसेज मुझे डॉप कर सकता है कि हाँ इ लाब ले सके तो ध्यान अखिएगा तक्नीक का बहतर परियोग ना हो पाना भी हम लोग एक कारक है कि हम मद्दान बहतर नहीं करवार पर जो परतिसत है वो कम हो रहा दूसरा लोग की उदासिंता है उस दिन लोग बोट जी दीन होता है लोग को काम याद रहता है या हैं उनके द्वारा बोला जा रहा है कि आज विश्व में इस से अधिक देश अनिवार भोटिंग का मद्दान कानूं बनायों तो भारत को यह ऐसा करना चाहिए इसमें लोगतंत सफल होगा इसकी भागदारी एक बहतर जनहित्र सरकार का गठन किया जैसे पर मैं इससे कुछ करता हूं कि अनिवार भोटिंग उन देशों में अनिवार उसे लागू की जा सकती जहां पर साक्षरता दर और साक्षर लोगों की संख्या में विश्थिर अधिको जहां पर लोग जवाब देही के चीजों को समझ सकते हों क्या भारत में ऐसे वर्ग हैं जो अपनी जवाब देहिता को समझते हों नैतिकता के अधार पर यहां पर जो प्रसासनिक अधिकारी है या तो नेता है या तो को भी अधिकारी विधायक प्रसासनिक बीम पीम सीम किसी का भी नाम ले लिजे पद के लिए तो वो बने हुए हैं पर जवाब देही कितना है लोग के सब्सक्राइब के साथ बहवार में भी जलगता है इसलिए वहां पर अनिवार भोटिंग की परकिरिया सफल होती है यह तो भारत में अगर लगा देंगे न अभी हम लोग अनिवार पर रहती है तो अभी पार्टियों में विरोध सुरू हो जाएगा तो यह सबसे इंपोर्ट अपनियास जब तक हम नयतिकता के अस्पर में बढ़ाव नहीं करेंगे लोग नयतिक नहीं समझेंगे कि मेरी जिम्वारी या नयतिक जिम्वारी है वोट देना तो यह जब तक नहीं होता अनिवार पर वित्री नहीं आ सकते है यह विकल्प तो है ही न इसको ध्यान में 2023 में क्या क्या चीजे करने वाला है उसके वाले हलाकि मैं पहले भी चर्चा किया हूं बस यहां पर एक न्यूज दिया है उसे आप लोग राइट डाउन रखेगा आदित एल भेजने वाला भारत 2023 मार्स 2023 में लॉंच होगा आदित वन उसके बाद आरल भी एल एक्स मिसन ज लेंडिंग एस्प्रेमेंट किया जाएगा आपको चितर दुर्ग में जो मिसन हम लोग मानो मिसन भेज़ें में उसके लिए जो यान होता है जैसे कोलंबिया यान था उसी तरह भारत का भी एक यान होगा जो लेकर जाएगा पल वापस लोटके आएगा न उसके लिए एक चाहिए न तो उसी के लिए एक लेंडिंग एस्पेस वे आपको करने वाला है आरेन भी री इरिजबल आपको यह इससे बोला जाता है यान उसी तरह गगन यान मिसन होगा दोजाग चौविस में होगा फिर इसका चंदरियान थ्री होने वाला है इसकी भी लांचिंग की प कूँ सकता है साथ इसाथ साथ इसके जब भी साइनस टेक में इस्टो के भूमिका के संदर में बात होगी न हुए सबी का उधारन आपनों दे सकते खासका घ्यान रख्यांगा इन सब चीज़ों को कवर करना उमीद करता हूँ आज का दैनिक झायरान आप लोग को बिश्ट चाहिए तो साथ ये अंडरलाइन पेपर भी अबलेवल कराया जाता है ये सब चीजों के लिए आपको क्या करना है कि आप पर जाकर डाउनलोड करके दैने जार न्यूज एनलेसिस का 499 का पेकेज आता है एक साल का भेल्टी उसे परचेज कीजिए धन्यवाद जैन